Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन करंटली कैसा फील कर रहे हैं आपके लिए। सो ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है और ये एक शॉर्ट रीडिंग है, timeless है। So let's start. सबसे पहले आपके लिए हम दो सॉन्ग्स देखेंगे, इनमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है। सो पहला सॉन्ग हमारे पास है, मेरी ज़िंदगी के मालिक मेरे दिल पे हाथ रख दे, तेरे आने की खुशी में मेरा दम निकल ना जाए। नेक्स्ट is ये लाल इश्क ये मलाल इश्क। सो ये दोनों बहुत अच्छे सॉन्ग्स हैं। So let's start. आपके पर्सन करंटली कैसा फील कर रहे हैं? सो आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि जैसे आपने उन्हें चेंज किया है जब से आप उनकी ज़िंदगी में आए हैं। Ace of Swords, the Hierophant, Seven of Wands, King of Cups, फिर है हमारे पास टू ऑफ सोर्ड्स। सो आपके पर्सन आपको कुछ बताने के बारे में सोच रहे हैं। The moon, बहुत से सीक्रेट्स हैं यहाँ पर। Ten of pentacles, may be उनकी फीलिंग्स उन्होंने सीक्रेट रखी हुई हैं, कभी आपसे शेयर नहीं की। The Emperor, bottom of the deck पर हमारे पास है knight of cups. Wow, so वो अपनी फीलिंग्स आपसे शेयर करना चाहते हैं। I feel कि आप अपने पर्सन से जब भी कमिटमेंट की बात करते हैं, डीपर कमिटमेंट की बात करते हैं या शादी की बात करते हैं, वो आपकी बात को काट देते हैं, वो नहीं सुनते हैं, डिफेंसिव हो जाते हैं because वो शायद रेडी नहीं है कमिटमेंट के लिए। मे बी वो पास्ट में रेडी नहीं थे, अब तक वो रेडी नहीं थे, बट I feel कि अब उनकी कन्फ्यूजन दूर हो गई है because वो अब कमिट करना चाहते हैं। उन्हें ये महसूस हो रहा है कि वो ऑथेंटिक होना चाहते हैं आपके साथ। With the Ace of Swords वो आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं। मे बी उन्हें रिसेंटली रियलाइज़ हुआ है कि फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है, कमिटमेंट कितनी इंपॉर्टेंट होती है ज़िंदगी के लिए। एंड I feel कि वो बड़े एक्साइटेड हैं आपको ये बताने के लिए कि उन्होंने अपना नज़रिया बदल लिया है, वो बदल गए हैं। वो ये बताने के लिए आपको बहुत एक्साइटेड हैं। अभी उन्होंने सीक्रेट रखा हुआ है इस बात को, बट वो आपको बताना चाहते हैं। उनके दिल में बड़ी ये ख्वाहिश है कि वो आपके साथ शेयर करें कि उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू चेंज कर लिया है कमिटमेंट के बारे में, और वो कमिट करना चाहते हैं आपसे, वो फ़ाइट करना चाहते हैं आपके लिए, क्योंकि उनके दिल में बहुत अरसे से आपके लिए ये ट्रू जेन्युइन लव है जो शायद वो अभी तक आपको बता नहीं सके। हमेशा रुके रहे, हमेशा हेजिटेंट रहे, हमेशा हिचकिचाते रहे आपको बताने में फॉर what ever reason, लेकिन वो अब आपको बताना चाहते हैं, वो ऑथेंटिक होना चाहते हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं जो कुछ उन्होंने किया, जो कुछ उन्होंने कहा, अपने एक्शंस, अपने वर्ड्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। वो आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं with the Ten of Pentacles. I also feel कि आपके पर्सन को कोई कामयाबी मिली है रिसेंटली, अपने करियर को लेकर, अपनी जॉब को लेकर कोई कामयाबी मिली है उन्हें। आपके पर्सन फाइनेंशियली स्टेबल हो रहे हैं।
या हो चुके हैं, कुछ अचीव किया है उन्होंने रिसेंटली पैसों से रिलेटेड, और वो बहुत खुश हैं और काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे हैं अपने बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में। और उन्हें ये महसूस हो रहा है कि अब वो ऑथेंटिक होकर आपसे शेयर कर सकते हैं अपनी फीलिंग्स। उन्हें कॉन्फिडेंट महसूस हो रहा है अपने अंदर। ये जो भी अचीवमेंट उन्हें मिली है रिसेंटली, इस वजह से उनका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा बूस्ट हुआ है और उन्हें ये महसूस हो रहा है कि now they can be authentic. अब वो आपके साथ सच बोल सकते हैं, अब वो कॉन्फिडेंटली आपको अपनी फीलिंग्स के बारे में बता सकते हैं, अब वो आपसे कमिट कर सकते हैं, उन्हें महसूस हो रहा है। सो बहुत जल्दी आपको ये कुछ बताना चाह रहे हैं। अभी भी वो सोच रहे हैं कि आपको अप्रोच करने का तरीका कैसे हो, कैसे वो आपको बताएं। वो प्लान कर रहे हैं, बहुत अचानक से ये नहीं होगा, वो पूरा प्लान करके आपकी तरफ आएंगे और वो आपको अपनी फीलिंग्स के बारे में बताना चाहते हैं। Definitely page of wands, communication, the lovers, wow, definitely इनके दिल में आपके लिए ट्रू जेन्युइन लव है और ये बहुत जल्दी आपको बताना चाहते हैं अपनी फीलिंग्स के बारे में, बट प्लान करके बताना चाहते हैं। वो सोच रहे हैं कि आपको कैसे अप्रोच करें, आपको कैसे बताएं। सो I feel कि आपके पर्सन बड़ा अच्छा महसूस कर रहे हैं, आपके साथ बहुत डीपली कनेक्टेड आज महसूस कर रहे हैं, आपको याद भी कर रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं इस कनेक्शन को लेकर के वो इसके लिए फ़ाइट करेंगे, वो डिफेंड करेंगे आपको, इस कनेक्शन को। वो गिव अप नहीं कर रहे हैं आपके ऊपर, उन्होंने नहीं किया है गिव अप और वो आखिर तक चलना चाहते हैं, इस रोड के आखिर तक चलना चाहते हैं, नो मैटर इस रोड के आखिर में क्या है क्या नहीं, बट वो चलना चाहते हैं। मे बी वो पहले काफ़ी कंफ्यूज्ड थे, अपना माइंड नहीं बना पा रहे थे, बट अब उन्होंने सोच लिया है, उन्होंने आपको चूज़ कर लिया है। सो ये थी आपकी quick energy update. कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.